Manage your photos. Select photo window में आप आपके एल्बम के लिए हार्ड डिस्क, सीडी या डीवीडी, पेन ड्राइव, ब्लूटूथ से या फेसबुक से फ़ोटोज़ ला सकते हैं। व्यू बटन से आप फोल्डर्स का व्यू लिस्ट या आइकन स्टाइल में बदल सकते हैं। यहाँ दिए गए अलग अलग ऑप्शन की मदद से आप आपके फ़ोटोज़ को thumbnail view, film strip view, full view, list view या स्लाइड शो की तरह देख सकते हैं। जूम बटन से फ़ोटो की थंबनेल साइज़ को बढ़ाया या घटाया जा सकता है। नीचे दिए गए ऑप्शन से आप आपके एक से ज़्यादा फ़ोटोज़ को एक साथ या एक एक करके एडिट कर सकते हैं। यहाँ से आप आपके फ़ोटोज़ को रोटेट, सॉर्ट या सिलेक्ट भी कर सकते हैं। बैच एडिट बटन से आप एक से ज़्यादा फ़ोटोज़ को एक साथ एडिट कर सकते हैं। ये ऑप्शन केवल प्रो वर्जन यूज़र्स के लिए है। जिन फ़ोटोज़ को एडिट करना है उन्हें सिलेक्ट कीजिए और आप फ़ोटो को क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज भी रोटेट कर सकते हैं। एक से ज़्यादा फ़ोटोज़ को कलर करेक्ट करने के लिए बैच एडिट बटन से एनहेंस ऑप्शन चुनिए। बी सी जी टैब से अपने फ़ोटोज़ का ब्राइटनेस, कॉन्ट्रास्ट और गामा एडजस्ट कर सकते हैं। रीसेट ऑल बटन से चेंजेस को रीसेट कर सकते हैं। आर जी बी ऑप्शन से फ़ोटोज़ की रेड, ग्रीन और ब्लू वैल्यूज़ एडजस्ट कीजिए। लेवल ऑप्शन से आप फ़ोटो का टोन और कलर बैलेंस एडजस्ट कर सकते हैं। लोड ओरिजिनल बटन पर क्लिक करके आप ओरिजिनल फ़ोटो को लोड कर सकते हैं। कर्व ऑप्शन की मदद से आप फ़ोटो को बहुत ही आसानी से कलर करेक्ट कर सकते हैं। फ़ोटो को यहाँ से नेविगेट कीजिए। अगर आप किसी फ़ोटो को प्रीवियस इफेक्ट नहीं देना चाहते तो स्किप दिस इमेज इस चेकबॉक्स पे क्लिक करें। फिर से फ़ोटो को नेविगेट कीजिए और फ़ोटो की कर्व लेवल एडजस्ट कीजिए। अगर आप ये इफेक्ट सारे फ़ोटोज़ को देना चाहते हैं तो अप्लाई सेटिंग्स को ऑल इमेजेस चेकबॉक्स को चेक कीजिए। बिफोर और आफ्टर बटन से आप फ़ोटो में किए गए चेंजेस को देख सकते हैं। फ़ोटो को यहाँ से जूम इन या जूम आउट कर सकते हैं। फ़ोटो को उसकी असली साइज़ में एक क्लिक पे ला सकते हैं या स्क्रीन में फिट कर सकते हैं। फुल स्क्रीन बटन से इमेज को फुल स्क्रीन देख सकते हैं। सारे फ़ोटोज़ में चेंजेस करने के बाद सेव बटन पे क्लिक कीजिए। आप यहाँ देख सकते हैं फ़ोटोज़ में चेंजेस किए जा चुके हैं। फ़ोटो को रिसाइज करने के लिए बैच एडिट में रिसाइज ऑप्शन चुनें। एक रिसाइज विंडो खुलेगी जिसमें आप जिन फ़ोटोज़ को रिसाइज करना है उनके नाम के पीछे दिए गए चेक बॉक्स को इस तरीके से चेक कीजिए। अगर आप फ़ोटोज़ को परसेंटेज के हिसाब से रिसाइज करना चाहते हैं तो परसेंटेज ऑप्शन पे क्लिक कीजिए और ड्रॉप डाउन मेन्यू में से परसेंटेज चुनिए। ओरिजिनल और न्यू टैब से आप चेंजेस देख सकते हैं।
क्वालिटी कॉलम में आप अपने रिसाइज़ किए हुए फ़ोटोज़ की क्वालिटी देख पाएंगे।
अगर आप फ़ोटो को साइज़ के हिसाब से रिसाइज करना चाहते हैं तो साइज़ ऑप्शन चुनिए और दिए गए विकल्पों में अपनी मनचाही साइज़ चुनिए। साइजेस कस्टमाइज करने के लिए कस्टम ऑप्शन को चुनिए और साइज़ के विड्थ, हाइट, डीपीआई और यूनिट चुनिए। फ़ोटो को रिसाइज करने के बाद पुराने फ़ोटो को इन फ़ोटो के साथ बदलने के लिए सेव बटन पे क्लिक करें या रिसाइज की गई फ़ोटो को अलग नाम से सेव करने के लिए सेव एज ऑप्शन चुनिए। फ़ोटो के नाम बदलने के लिए फ़ोटो को सिलेक्ट करके बैच एडिट ऑप्शन से रीनेम ऑप्शन चुनिए। एक रीनेम विंडो खुलेगी। फॉर्मेट ऑप्शन से आप फ़ोटो के नाम का फॉर्मेट तय कर सकते हैं। स्टार्ट फ्रॉम ऑप्शन से आप फ़ोटो का स्टार्टिंग नंबर तय कर सकते हैं। चेंजेस को न्यू फ़ाइल नेम टैब में देख सकते हैं। सेव बटन पर क्लिक करने से सारे चेंजेस सेव हो जाएँगे। एडिट बटन से आप एक एक फ़ोटो को बैच एडिट की तरह से एडिट कर सकते हैं। सॉर्ट बाय बटन की मदद से आप फ़ोटो को date, modified time, name, size, type, orientation, selection, ascending और डिसेंडिंग ऑर्डर के हिसाब से सॉर्ट कर सकते हैं। सिलेक्ट बटन से आप एक या एक से ज़्यादा फ़ोटोज़ को सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से आप नंबर ऑफ़ सिलेक्टेड फ़ोटोज़ को देख सकते हैं। ये हाइलाइटर की पोजीशन को सूचित करता है। सेंड टू ऑप्शन से आप फ़ोटोज़ को फेसबुक अकाउंट पे या हार्ड डिस्क पे भेज सकते हैं। इस प्रकार से आप आपके फ़ोटोज़ को बड़ी ही आसान तरीके से मैनेज कर सकते हो।